भारत माता की भारत माता की मांबाना चरणों मावीने गुजरात नी आप पहली चुटनी सभा सम्भोधन करवानों मने सो बागे मलुज़ अब मुको भाई बहुत है क्यों आप फोटा वाला भाईयो पन फोटा नीचे जराखो पाशर देखातू नाथी दिक्रीने को भी फोटो नीचे लेगिन बैस से सांती थी साथ्यों भाईया आपने कोनों बताओ ये फोटो जो एली तुम्हें साथ्यों गुजरात नी धर्तिये मने जे समस्कार आप्यां जे शिक्षन आप्यों और खूब लांबा समय सुदी मने मुख्यमंत्री राखी ने आपे जे मने अनुभव करवानी तक आपीं कि ये बाद जो आजे मने दिल्ली मां लेखे लागे जे अगे अगे हमना संचालक बेंड केता था कि पीएम साइब पजी हमारा सीयार पार्टी लपन बोले पीएम साइब आपी एम बीएम तो बदा दिल्ली मां वाहीं तो आपना नदर्द भाईया है सी अने आजे आपनी बत्चे आवयो चुटनी नी शर्वात नी पहली सबा आजे आ करमट माता हो बेंडों ना छेत्रमा था ही रही छे अने शर्वात एक बेन उमेदवार माटे आशिर्वात मागवाती तहे रही छे मारा माटे गर्वनी वाच चे गणुबधु मारे केवान हुझे पन शर्वात मां जरा हिंदी मां बोलीश् पहला तो आजे गुजरात नो स्थापना दिवस अने गुजरात नो स्थापना दिवस आपना बजा माटे नवा संकल्प नो दिवस नवी उर्जा माटे नो दिवस अने निमिते आवक्ते आपने संकल्प लहिए पहली में के विक्सीद भारत बनावा माटे विक्सीद गुजरात बनावा मां हमें कोई कमी नहीं रहवा दही है आप सबने मुझे दोहजार चौदा में दिल्ली में भेज करके देश की सेवा करने का अउसर दिया और वो दिनियाद कीजिए 2014 के पहले जो सरकार थी तब देश में चारों तरब जो खबरे रहती थी आतंकवाद गोटा ले चारों तरब प्रस्टा चार सारे नीती निर्णे ठंडे बस्ते में पड़े थे देश निराशा की गर्त में डूब गया था देश का नौजवान यह सोत रहा था कि मेरा भविश्यकर क्या होगा और ऐसे विकट कालखन में आप लोगों ने मुझे देश की सेवा करने का मोका दिया और जैसा आपने मुझे ट्रेनिंग दी थी जैसे आपने मुझे सिख्षा दी थी मैंने मेहनत करने में कोई कमे नहीं रखे पल पल देश वासियों के नाम पल पल देश के नाम आपके नाम और मैंने कोशिस की कुछ संकड़ वरिस्तिती से देश को बहार निकालू सामान ने माजवी की उमीदे पूरी करू आप मेरे गुजरात के भाई भेन आप मुझे करीब पचीश साल से सरकार में काम करते हुए देखा है और आप भी कह सकते हैं कि जिस अपेक्षा से आपने बेजा था जिस आशा से देश ने मुझे बिठाया था उसको पूरा करकर के एक नया विश्वास जगाने में मामबा ने अम पर सब पर करपा किये और आदेश एक नये विश्वास के साथ आगे बढ़ा 2019 में हर कोई मानता था कि दुबारा तो सरकार बनी नहीं सकती है और सरकार न बने इसके लिए दुनिया भर के खेल भी चले थे लेकिन 2019 में दुबारा आपने मुझे अवसर दिया एक मजबूत सरकार का मेंडेट दिया और मैं फिर से एक बार देश की सेवा में खपने लगा ये 2024 का चुनाव ये 2024 के चुनाव में मेरे 20, 22, 25 साल के अनुभव को लेकर के आया हूँ 10 साल मैंने देश को चलाया है जिस प्रकार से और देश जो नई उचाई पर पहुंचा है और देश के समर्थ को मैंने भली बाती जाना है समझा है उस समर्थ से ओ मैं पुजारी बन गया हूँ और देश के उस समर्थ के अधार पर मैं गारंटी लेकर क्या आया हूँ गारंटी ऐसे नहीं की जाती बहुत बड़ी हिम्मत लगती है लेकिन मेरे पास अनुभवता देश के सामर्था को जानने पहचाने की शक्ती थी और मेरी गारंटी है आने वाले मेरे तीसरे टम में मैं हिंदुस्तान को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता बना के रहूँगा कि अर्जब बेच की संप्से बड़ी अर्थ व्यवस्ता बनेगा तब उसकी समुर्दी कि उसका सामर्थ है उसका लाब वर्तमान पीडि को भी मिलेगा और आपकी आने वाल पीडि को भी मिलेगा और ये काम की गारंटी लेके मोदी आया है Hai कि इस प्रिबार सरकार जो बनेगी चार जिन को नतीज जाएंगे क्यों सु दिन में क्या करना पुपान मैंने अपी से तयार कर कर रखा है कि अप गुजरात वाले जानते हैं जब यहां चुनाओं जाता था तो चुनाव के बाद क्या करूंगा ताइक करने में लग जाता था और पहले सो दिन में भाज़बा सरकार क्या काम कर सकती है कि हमने दिखाया था कि नर्बदा गेट से ले करके सारे फैसले मैंने कर लिए था आपको याद होगा ऐसे ही तीसरे कारकाल में गरिब कल्यान किसान कल्यान और उनके लिए विकास के लिए नए निर्ड़े नई गती नया संकल्प लेकर के हम आने वाले हैं और इसलिए आपको इस बार पहले से ही कहीं अधिक एक जुट होकर हर बूत पर कमल खिलाना है और मेरी गुजरात बीजेपी वालों से और गुजरात के मेरे भाई व्यान से सिरफ सब्की सब लोगसभा की सीटे जीत करके मैं संतूस्ट होने वालों में से नहीं हूं इतना तो मेरा हक बनता है ना आट लोग तो मारो हक बने ना बने अने टले खाली बती सीटों जीत वीजे उनाई आप अपने को बद्धा पॉलिंग बूत जीत ने के सफलता ही मनासकानरा से बेन रेखा बेन चोधरी और पांटन से वाई बरत सी डाभी वो विजय होकर के दिल्ली आएंगे आपके आशिरवात से आएंगे और आप जब उनको एक वोट देंगे तो वोट उनको जाएगा इतना नहीं है वो वोट सीधा सीधा मोदी को जाएगा और जब वो वोट मोदी को जाएगा मतलब गारंटी पक्की हो जाएगी भाईयों बहनों मैं आज गुजरात के लोगों को सेलिट करूंगा कुणों ने अपनी सूजबुच से हां कभी भी अस्तिर सरकार नहीं आने दिए आप किसी शौट टम प्रलोर में नहीं पड़े देश के कई राज्यों में राज नितिक अस्तिरता ने उनका बहुत मुक्षान किया है राजनितिक अस्तिर्ता ने उद्योगों को नहीं पनेफिले दिया राजनितिक अस्तिर्ता ने इन राज्यों को बड़ी वीजन के साथ काम नहीं करने दिया आपने गुजरात को इन सबसे बचा कर रखा है इसलिए आपने एक बार कॉंग्रेस को गुजरात से हटाया तो फिर उसको पैर नहीं रखने दिया सात्यों आज भी कॉंग्रेस के पास ना मुद्दे है और नहीं कोई वीजन है और नहीं उनके पास कोई काम करने का जजबा है आप याद कीजिए 2004 में जब मैं पहली बार लोकसभा के मैदान में आए है तो 2014 में कॉंग्रेस के मुद्द्व क्या थे तब कॉंग्रेस यहीं चलाए जहाएएं चाहे वाला क्या करेगा और उसको गुजराट की समझय अधेश की की निजह蟋 आ कि यह दालबाद खाऊ वाला क्या करेगा यह चलता था कि कॉंग्रेस की सभाव में चाहिकी कितली लेकर के बेची जाती थी देखो यह मोदी आया है यह मेरी मजाग उड़ाई जाती थी लेकिन देश ने उनकी हरकतों को ऐसा जबाब दिया जो कभी 400 सीट लेकर के बैठते थे वो चालिस पर आ गए है कि दोजार उन्नीस में जब दूसरा चुनाव आया उन्होंने कोई सबक नहीं लिया और क्या किया दोजार उन्नीस के चुनाव में निकल पड़े चौकिदार चोर है याद है ना चिलनाते थे और कहता थे मोदी खून की दलाली करता है और राफेल राफेल के छोटे-छोटे खिलोने बना करके सभी सभाओं में गुमते थे राफेल ले करके मंच पर भी इस बार समय दाल लेके गुम रहे उस समय राफेल लेके गुम रहे थे कि एचेल को लेकर के भांती-भांती के जुट फेलाए जनता ने फिर एक बार उनकी स्थितिया साथ प्रादा कर दी कि वो अधिकृत रुप से विपक्ष भी नहीं बन पाए इतना हाल उनका खराब कर दिया सांतियों 2019 के बाद इनों ने मोदी का अपमान करने का प्यान और तेज कर दिया कॉंग्रेस के सहजादे ने गर्व के साथ पूरे मोदी समाच को पूरे ओबीसी समाच को चोर कर दिया मोदी क्यों की गुजरात से हैं इसलिए पूरे देश में गुजरात के विरूद नफरत फलाने की एक भी मोका नहीं छोड़ा जा रहा है कि नहीं रुके इनोंने मेरे माता पिता पर भी भला बुरा कहने में पीशे नहीं रहे भाई और भेनों अब दोजर चोबीस में कॉंग्रेस और इंडिकर्ट बंदान ऐसा जूठ लेकर के फिर से एक बार मैदान में आये हैं और उनकी जो इको सिस्टेम है वह भी जीट जूट को हवा दे रही है सम्विदान दिखाते हैं आरक्षन ले लेंगे इसका डर दिखाते हैं पूरी तरह मन गड़न गब भाजी यही उनका काम है और कभी कहते हैं मोदी को कोई परिवार नहीं है को क्या परिवार वालों को प्रस्टा चारक सब्सक्रांब CHA keeper को जैने का técnica also IF और देखिएगा इस बार भी ये पहले से कम सिटों में सिमट जाएंगे शाथियों अभी चुनाव के दो चरण पूरे हुए हैं पहले चरण में इंडी गड़बंदन पस्त पड़ा और दूसरे में द्वस्त हो गया यहां पडोस में राजस्तान का चुनाव पूरा हो गया है राजस्तान में उनको एक शिज मिलने की संभावना नहीं बची एक नहीं यहाल हैं इसलिए इंडी गड़बंदन बोगलाट में कुछ भी कर रहा है यह लोग मौबद की दुकान चलाने के लिए निकले थे अब मौबद की दुकान में फेक वीडियो का बाजार खोल दिया है अब चुनाओं में उनकी बाते नहीं चलती हैं तो फर्जी वीडियो बना करके फ्रला रहे हैं आप कलपना कीजिए जिस पार्टी ने साथ साल तक देश पर राज किया इतने सारे इनके प्रधान मंत्री रहे मंत्री रहे जनता के पाथ जाने के लिए उनकी जुबान पर सत्य नाम का शब्द नहीं है और उनकी महबद की दुकान में फेक फ्रक्टरी रूप में आप काम करने लगी है जिसे यह महबद की दुकान कहते थे वो दरजल फेक ठ्रक्टरी रहे कांग्रेस के वीडियो फेक कांग्रेस की बाते फेक कांग्रेस की बादे फेक कांग्रेस के नारे फेक कांग्रेस की नियत फेक और लड़ना है बोधी है चाय वाला है मामूली है गरीब का बेटा है अरे आओ ने यार दो-दो हाथ कर लो हो जाए मुकाबला कि यह दालबार खाने वाला क्या करता है दिखा देगा कि अरे हिम्मत है तो सामने से बार करो कि यह फेक वीडियो का गेम बंद करो कुछ पल लोगों को आप गुम्रा कर पाओगे हैं लेकिन इसकी बहुत बड़ी सजा भी यह देश आपको देगा साथ यह इन लोगों ने चलाया है मोधी 400 सीट इसले मांग रहा है का अरे उनको मालूम नहीं आज भी पारलेमेंट जो पांच साल चली एंडिये के 360 करीब करीब एंपी थे और बीजेडी जैसे लोग जो हमारे एंडिये में नहीं थे आंद्रे की भाय सर्चिप्य हमारे एंडिये में नहीं थी जो हमें समर्थन करते थे वैसे भी पारलेमेंट में पांच साल मेरे पाथ 400 की ताकत तो थी ही लेकिन नहीं ये पाप करने के लिए हम पैदा हुए है नहीं ये पाप करना हमारा रास्ता है देश के सम्विधान के निर्वाता और जो सम्विधान दिया है कि उस सम्विधान की सुचिता उस सम्विधान का सावरक्षान और कॉंगेरिस वालें उनकी कान खोल के सुन ले कि मोदी है कि मोदी जब तक जिद्न है कि मैं तुम्हें कभी भी कि धर्म के आधार पर कि आरक्षन का खेल खेलने नहीं दूंगा SC, ST, OBC और सामान्य वर्क के गरीब उनको जो आरक्षन मिला है संविधान के तहत मिला है बाबा साब आमबेड करके आशिरवात से मिला है उस बहरती भर भी कोई लूट नहीं सकता है तुमनारा जो इरादा है कि दलीत समाच, आदिवासी समाच, पीछडे समाच के लोग, सामान्य वर्के गरीब लोग, जुनको आरक्षन मिला है उस आरक्षन में से लूट चलाकर दर्म के अधर पर तो मुसलमानों को आरक्षन देना चाहते हूं मैं आज कॉंग्रेस के सहाजादे को, कॉंग्रेस पार्टी को और कॉंग्रेस के सारे गाजे बाजे बजाने वाली जमाद को चुनोती देता हूं मैं उनको चुनोती देता हूं नहीं धर्म के आधार पर किसी को आरक्षन देंगे गोशना करो हिम्मत हो तो नहीं करेंगे क्योंकि दाल में कुछ काला है मैं दंके की छोट पर कहता हूं को और मैं दुनिया और देश के सामने रेकॉर्ड पर कह रहा हूं भारतिय जनता पार्टी को जब तक बीजेपी है जब तक मोदी है बाबा सावाम बेड करने बारत के संविधान ने सब्सक्राइब के लोगों को जो आरक्षर दिया है उसकी पूरी रक्षा की जाएगी उस पर कोई कभी चोट नहीं आने दी जाएगी और जो लोग धर्म के आरक्षर दाम पर देना चाहते हैं वो गोशित करें क्योंकि उन्होंने आंद्र में प्रयोक कर चुके हैं विक करना चका मैं प्रयोक कर रहे हैं वोट बैंक के लिए दलीतों का आरक्षर चिनना चाहते हैं वोट बैंक के लिए आदिवासियों का आरक्षर चिनना चाहते हैं वोट बैंक के लिए OBC का आरक्षर चिनना चाहते हैं कि करना चका में उन्होंने क्या किया रातो रात सभी OBC समाज को उन्होंने मुसल्मानों को OBC गोसित कर दिया और OBC को जो आरक्षन मिलता था रातो रात डाका डाल करके उसका एक लूट गए कि यह देश में चलेगा क्या चलेगा क्या यह चलने दूख्याम है और इसलिए आज जूट फैलाने में लगे गुम्रा करने में लगे हैं और इंडी घडबंदन के उमेरी यह चुनोती है कि गोशित करें कि वह गारंटी देश को लिखित में दे क्योंकि उन पर वरोजा नहीं कर सकते हैं कि वह धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं देंगे गोशित करें दूसरी गोशना करें करेंगे मैं जानता हूं कि कभी भी ऐसा लिखकर नहीं दे पाएंगे और देखना मीडिया के उनकी जो जमात है ना जो उनके गाजवाजवाजवाजवाजाते हैं वह मेरी इस चैलेंग्स को ही दोबादेंगे इसकों उनकी रक्षा में लगे है पर भाईयों तमहें गुजरात इमने मोटो करो जैन तमें चिंता करो यहां यह मनों खेल पूरो जावगते हैं साथ्यों आ चुटड़ी मां मारे यह वालोग साथ्यों जोड़े वाद करवी छे खासकरी ने जिमनी उमर पांतरी चाली पिस्ताली यह सब जे लोको पहली वार ड़ार वर्ष न रहा से मत मढ़े आसे एमने पहला नी देशनी शू दसा आती नी खबर नहीं होए ताक यहने अवे पहलो वोट मढ़े हो से यह हूँ जार प्रजान मंत्री बने हो एला पहला दे विचारो आट वर्ष न होए बार वर्ष नो होए एने ए वक्ते शू दसा आती देशनी खबर नहीं होए एक वार जरा आज कल नी पेड़ी तो गूगल वाड़ी जरा गूगल पर जेन चुना छापा सोज्जो हेडलाइन चोरी लूट आज आवती थी अन आजे शू समाचार आवे जे आटला पकड आटलान जेल मना ख्या अनि एनोच फपडार छे आज तमे मने कोब आए आज देशना लोकोनी काली मचूरी करीने जे टैक्स आप्यों होए एने उन लूटवा दो लूटवा देवाए अना लूटा राउन ठीक करवा जो एक ना करवा जोई है अब वो ये काम करूँ जो मारवार खेचे जे तुमने आस्ते रहता से जाती हो आवक्ते कॉंग्रेस ने स्थिती ये भी छे है तमारा सरकार बना भी वह नहीं तो उच्छा मोची बसोन बोतेर सीटों तो एमपी ज सिवाए भाजब सिवाए आज देश में एक पंड पोलिटिकल पार्टी कॉंग्रेस पंड बसोन बूतेर लड़ावतार नथी बोलो कि लिए तमें बसोन बूतेर लड़ावतार नथी अनको जमें सरकार बलाई चुँँँ आजे तो एमनी स्थितिये भीचे के आमनों जो सही परिवार चाने दिल्ली मां रहे चे एमनी तसा भीचे के पूते आवक्ते कॉंग्रेस ने वोट नहीं आपके के बोलो आम मोधी साहिब नी कभाल अच्चे था है साही परिवार कॉंग्रेस ने वोट नहीं आपके के आवक्ते कॉंग्रेस ने उपेद वाले था थी अधिया अपना त्यां गुजरात ना मोटना नेता था एमध भई एमध भई तो वह रहा नहीं है एमनी तो सही भी कॉंग्रेस ने आपके एमध भई नों परिवार कॉंग्रेस ने वोट नहीं आपके के कॉंग्रेस ने गभालता दता त हमकर वह रहता न थे आयने थे यह कि हमना गरां कॉंग्रेस ने वोट निवना हैके के है था कॉंग्रेस ने तमें विचार करो और न आ कॉंग्रेस दे सम्पून बढ ज़रें परीं चुटने रहोड़े था मैं क tutti His मुस्लिम लीग नी छाप छे आमा अने एक पजी एक पाना खुलवा माड़े आजे अवे एमने मावोवादी गोश्राव करवा माड़ी जिनक्सल वादी एमने करूँ चे अवे पार्टी तो बरबात करी अवे उंतों मर्यों तनाय मारू एम मुड मां देशने बरबात करवा अवे एमने पार्टी तो तबहा करेती थी देशने बरबात करवा निक्रे आजे अने एमने एक नवो एमने करी जो में एक्सरे करी जो आखा देशनों एक्सरे करी शो इतले तमारा लोकर मां सूपड़ी जे एक्सरे तमारा गर मां सूपड़ी जे एक्सरे तमारा बैंक मां बाजना ना कि जवार ना डब्मा मर्द राखी मूं क्यों है एक्सरे पची लुटी लेवानु आ इमने मेनी प्रेश्टों मा गई उचे जे बदू छे पच्ची जेनी पासे नथियने वहची देवानु तमें आ गरीबी वहचवा निकड़या चो बाई आ देश ने तमें तबाह करवा निकड़या चो शू माड़ी उचे तमें तमें विचार करें अमने बिजी एक बाद करी यहमना एक खेरखा बेठा ची विदेश मा यहमने त्यांतिस हंदेश वाप्यों जायर मा कईू आपने तया दल एक माबाप यहनी इच्छा हुआई ने क भाई मृत्यु पछी संतानों ने कहीं ने कहीं आप इंजबू जरी एक माबापने इच्छा हूआ्क ना हुआई कोए माबाप यह हुआए क्यों तो देवुकरिन जैज छोकरा भर्षे इवव कोई माबाप वह हुआ यह के माबाप यहाँ हुआ हुआ बद्धा माबाप कही निकई बचत करेग ना करें छोकरों माटे आप इन जवानों विचार करेग ना करें अवे कॉंग्रेस वाड़ा ए एना उपर डोरो ना क्यों चैने अमिने जायर करीजे के हवे तमय जे बच्चाई हुआ है के तमय तमारा संतानों ने नहीं आपी शको लह से है पंचामुंट का ट्याइग ना चैनुअ एदनी मानों के तमः पासी 10 एकर में छोकरा ने संता नोने दस एकर आप इन जवा मागो चो तो तमारा पांच एकर सरकार मागें पांच एकर रहा हाँ आ काई दो लावाना चे तमारी पाइब बैभ भैस हो है तो एक बैस कॉंग्रेस वाड़ा कैसे सरकार पापी दो एक तमार छोकरान आप पाइने केम तो हमारे एक भैस हमारी वोट में एक माप पाइन से कि आख काईदेशन लावाए मैंनी पेस्टू मन लगी जो बोलो आई हिम्मत एमनी अवे आध देशना नागरीग न आपने समझाओ जो जो ना समझाओ जो जो बाई अमें तो तमारी ताकात वधरवानू काम कर रहाचे कि तमें बेगी गरेली ताकात ने लूटवानू काम करवानू विचार रहाचे पाई अने इतला माटे मारी आप सवने विननती छे क्या कॉंग्रेस ती चेतना रह जो आलोको ये जे एमना बदा पापो सरू करया छे जे फर्स्टाइम वोटर से एमने खबर नहीं होए बुजरात में एक जमान होए तो वी तो जे तीस पांतरी ना एमने खबर नहीं होए सांजे वालू करती वक्ते विज़िन होती आवती भाई आपणा बनास का ड्रामा पाणी नोमले पाणी में मांग के ती जही है नस रात रुकाओ तेने चिंता दाएक हवारे नावा माटे डोल पाणी लाई शू क्यांती एवा दिबस होता आजे आपने जे आनार ने खेती दिद्वा माड़ी और आलू नी खेती बटागा नी खेती मां तो क्या है पूंची गया कोंग्रेस वाएक ने कई लागे आमने कहिं या आलू नी खेती दाए ज़े सोनू बनावाई ज़े ज़े आपने ते बदल आयो चे न भाईयो अवे मनको आपने ते पानल पुरवन्दे भारत पहुचे गई पहुचे की ना पहुचे जे रिते आपने विकास ना कामो कर रहा ची है सुजराम सुबलाम योजना बनाई पाणी पहुचाड़ियो चारे कोड लोको ना जीवन मा बढ़लाव आयो ने आयो नर्थी जल नहीं तो आपने ते या उत्तर गुजात मा तो माथे बेडला लाईने तन तन चार-चार किलोमेटर जेव उपड़तु आपनी माताव बहनो अर्थो दाडो पाणी मा जतो आप बद्धा माधी आपने बाहर लाया एना माटे काली मजूरी करीज़बाई येले जे जुनी पेडिना लोको जेनी बद्धी खबर जे पना जे चालिस ती नीचे ना जे चे ना ये बद्धा ना जुनी खबरो नतीबाई येले याद आपने चुकरू जन में तो काकान नाम नाम नावड़े कर्फियू बोलता हुड़े कर्फियू जोय हो है ये ये वादी दिवस होता आजे कर्फियू नामों निचान नती अनक सोक चेंथी बदा शाते बड़े ने जीवेचे ए आपने बुजरात बावयो बैनों शीक्षण मा बने आच्चे वूं जर कन्या केलरुनी माटे काम 2002-2009 मुख्यमंत्री बने तो कन्या केलरुनी चीद बनासकाडां नाम सवधी नीची आवे आजे एमाधी बोटी क्रांती धाई अने आदोनिक स्क्षण नी दिजाम मारु बनासकाडां आगल वदमा माड़ी बाई बालको निशान नोता जाता आजे जवाम माड़े अचला मैंने उच्चे स्क्षण तरब जवाम माड़े केवानों मारों साथ पर एज छे भाई के गुजराते विकास जे करो छे एनी पांचल एक भीजन रहू छे एक लांबा गरानी महनत रही छे अने एना परणा में आजे आपड़ु गुजरात आगल वदिऊ छे मारी सव मद्दाताओं ने विनंती छे सव मारा वाला नागरीक भाईयो वेनों ने विनंती छे आपना तो बनास काटाना लोगों दुणई नी डंबरीओं मा मोटा द्याज भे आपने तो गर्मी ने ओगारी दीदी वालोकों जीए गम्मे ते टली गर्मी होई मतदान बदू जोई है बदूमा बदू मतदान थाए और जुना बद्दा रेकॉर्ड तुटवा जोई है तोड़ सो तोड़ सो तो भारतिये जनता पार्टी ने बव्वे भी जाए पाव जो गुझरात ने बद्दी सिटो जितार जो आपनी बेबेश जोई है जी बदाए जितार जो पाको भारत मतखे भारत मतखे भारत मतखे